14th chapter exponent and powers सब तो पर लाएं जानना जुरूरी है कि exponent और powers एक ही या ठीक है एक example ले रही है मैं मालो 2 multiply 2 ठीक है 2 multiply 2 दा मतलए कि 2 दी power 2 ठीक है इफ 2 multiply 2 multiply 2 फिर असी लेख सकते हैं 2 multiply 2 दी power 3 ठीक है means कि 2 जड़ा ओर रपीट 2 बार हो रहास करके 2 दी power 2 2 3 बार रपीट हो रहा 2 दी power 3 ठीक है ज़ो असी larger numbers नूँ देखो कि डवर डर बंदा प्या standard form देविच लिख देया ना ते इन्हों exponent के दिन देया ठीक है किसी exponential form देविच इन्हों लेख दिता है एक्सप्रस कर दिता है ते उपर वाले जड़े powers भी हुंदे exponents भी हुंदे है ठीक है जड़ा नीचे वाला होंदा उन्हों से base कहा दिनने है तो उस्तो बाद गाल लांदी है साड़ी exercise दी इदी विच उन्हाने क्या find the value of to the power 7 है ठीक है इदी value अपर किस तरह पता करनी है यह बड़ा easy है 14.1 विच जाए find the value of to the power 7 है टू दी पावर 7 दा mean जुदो सी value पता करनी है यह नो 7 वाल 2 नो लिख लेना 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ते इना सार एन multiply कर लेना ठीक है सो इना सार एन तो हटा answer 108 ही आवेगा ठीक है सो सारे ही साम इस तरीक के ना करनी है जे कर 9 दी पावर 4 इट मींज 9 नो 4 वार multiply करना या 12 दी पावर 2 इट मींज 12 नो 2 वार multiply करना या उस तो बाद हैगा second part second part दे वे चोनन क्या express the following in exponent देखो exponent हूं दा पावर ज आए 7 हानो दिता होया आवावनना ने इन्न 7 नो किन्नी वरी repeat किता गया 12345 इस करके इस 7 दी पावर 5 इस तरीक ना लेख लिए इन्नों के इन्दिया के इस एक्सपोनेंट देवे चेन नो कवर कर देता यह जिड़ा साब तो किन्ना वड़ दा सीगा हाना 7 multiply 7 सो ए लाजर नमबर नों सी छोटी स्टेंडर्ड फॉर्म चले देता ठीक है इस तो बाद मैं एक होर एक्जेंपल ले रही है मालो के ए ता एक्स एक्स और एक्स हाना इट मिंस एक्स दी पावर 3 आजेगा जेकर डिफरंट डिफरंट वैलिउस आजान जिदना 3 और 5 हाना थर्ड पार्ट आप 3 भी है गाया और 5 भी है गाया तुसी इन्हों कित्दा लिखना आया 3 1 और 2 2 वार पीठो है 3 दी पावर 2 उस्तो बाद मल्टिप्राई पाके 5 1 2 3 वार पीठो है आज करके 5 दी पावर 3 पैजेगी